गुजराट्रे पूनी बिजेपी र बड़ा विजोयर संभावना एकजिट पोल्ड र फड़ा फड़कुने इस सर्गरम राज़निती बिजेपी हेवकी सबुटु लंबा समय ख्यमातारे रही भार दला बिरोधी आसनरे रही रेकर्ड करीबकी कांग्रेस मोधी साहंका गडरे फेल मारिबा केजर्वल मिशन एकजिट पोल्स पोस्ट कलाकी दुई हजर चाबिस र चित्र सोंबर गुजराट बिधान सबार अवसिष्ट त्यानवे आसन पाई दूतियो तथा चुडानत परजय भोट ग्रहन प्रक्रिया से सोईची गुजराट बिधान सबारा मोट 122 आसन पाई दुई परजय रे भोट ग्रहन कर जाई छी डिसेंबर आट रे उबय हिमाचल प्रदेश वो गुजराट बिधान सबा निर्बाचन रफडा फड़ एका सांगरे घोस्टना करा जिब सुचर जोग्या नभेंबर बार अरे हिमाचल प्रदेश विधान सबारा मोट 68 आसन पाई गोटिये परजय रे भोट ग्रहन कर जाई थिला संबार संद्या पांचटा सुधा गुजराट रे मतदान सेसोय वापरे बिबिनना नियूज चैनल अबंग संस्ता पाखेरू एक्जिट पॉल प्रश्टत करा जाई ची तो दन जाई गुजराट रे ख्यमता सिन बीजेपी निरंग को सा संक्या गरिश्टता हासल करीवाकु थिबाबे रे हिमाचल प्रदेश रे ख्यमता सिन बीजेपी और कॉंग्रेस महत्य रे खड़ा टककर देखिवाकु मिली पारे बली क्वा जाऊ ची एक्जीट फोल से भी उपर उससे हटकर बीजेपी का इस बार बड़ा भीज़ाई है गुजरात की जंता के आसिरवाद मानने मोधी जी का लोगपिरता उनका परिश्रम और मन्यामीत साजी का मेनेजमेंट और उनका परिश्रम और भाजपा कारे करता के एक जूट होकर एक उसे भी जदा बीजेपी को सीट मिलेगी आज तक गुजरात में किसी एक पार्टी को जतना वॉट्सेर नहीं मिला है उतना वॉट्सेर इस बार 2022 के चुनाओं में गुजरात की जंता बीजेपी को देगी तो एक चित्र सफास्त है कि बहुत ज़णा सीटे बीजेपी की सिर्वाज़ और समर्थन बाचपा के साथ है, मुदी जी के साथ है. जी के साथ है, मुदी जी के साथ है. उसके बाद पावर का इंट्री पोल जो होगा, वो लोगों ने अपने मताधिकार का इस्तमाल कर दिया है. पार्टी ने परिश्रम किया है और परिश्रम के पॉजिटिव प्रडाम की विश्वास के साथ पार्टी सोच रही है. और लेट्स वेट और वाच. पी सपक्खेरे सार्बादी का आसन मिलिवारस पास्ट करी छोंती. अपर पक्खेरे गुजराटरे कांग्रेस को मुख्य बिरोधी दलभावे भूमी का तुलाईबाकु पड़ी पारे बुली. एकजिट पोल रूस सोंकेत मिलिची. जदी एकजिट पोल ताथ्या सोत्य प्रमानित हुए एते बेगुजराटरे बिजे पीतु याज्यार सोतर तुलानरे 32 अधिका आसन हाथे बाकु जाओ थी पाविडे कांग्रेस 133 आसन हराई पारे बुली क्वा जाओ ची. भारतिय जन्ता पार्टी गुजात विदान सभा का एलेक्शन जो लड़ रही थी वो सरकार बनाने के लिए नहीं लड़ी थी और रेकोर्ड करने के लिए लड़ रही थी और पार्टी के बज़ाए जब मद्दा था ये लड़ाई अपने उपर ले ले लेते हैं तो एक रे पार्टी और गुजरात की जन्ता ने साथ में मिलके एक नया इतियास लिखना तई कर लिया है पिछले 27 साल से चल रहा है ये संबंध आने वाले दिनों में और बहतरी होने जा रहा है ये चुनाव सत्ता के लिए नहीं ये चुनाव संबंधों के इतियास के लिए भारतिय जंता पाटी से जादा गुजरात की जंता ने ये चुनाव लड़ा है। गुजरात के हर एक शेत्र में सवरास्टर हो धक्षिन गुजरात उत्तर या मध्य गुजरात हर एक शेत्र में भारतिय जंता पाटी का कमल खिलने जा रहा है। भारतिय जंता पाटी और गुजरात की पूर्णी जनमता बीजेपी सापख्यारी जिवावली आकळादु करदेवची विरो रिपोर्ट आर्दुस्टीवुच